वेलकम बैक दोस्तों इस वीडियो में हम टॉप 10 पकिस्तानी क्रिकेटर के वाइफ के बारे में बताने वाले हैं आप भी जानना चाहते हैं T20 वर्ल काप में खेल रहे हैं सभी पकिस्तानी क्रिकेटर के वाइफ और जीएफ कौन है तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें हसन अली ने 2019 में इंडियन फैलाइट इंजिनियर सामिया आर्जू से साधी की है हसन अली की एक बेटी हैं जिसका नाम है हिलेना अलीहसन सर्फराज एहमद पकिस्तान क्रिकेट टीम के पुर्व कैपटेन सर्फराज एहमद ने 2015 में सैदा खुस बहत से साधी की थी सरफराज एहमेद के एक बेटा है जिसका नाम है अब्दुल्ला सरफराज मुहम्मद आमिर मुहम्मद आमीर ने दोहाजार सुला में बिटिस्ट सीटी जेन नार्जिस खातुन से सादी की है मुहम्मद हाफिज पकिस्तानी किर्केट टीम के ओल रॉंडर मुहमद हाफीज ने 2007 में नाजिया हाफीज से सादिकी मुहमद हाफीज के तीन बच्चे भी है पकिस्तानी किर्केट टीम के ओल रॉंडर स्वेव मलिक ने इंडियन टेनिस अस्टार सानिया मिलजा से 2010 में सादिकी थी उसे मलिक के एक बेटा है जिसका नाम है इजहान मिलजा मलिक Mihamad Rizwan ने 2015 में नैमा बेगम से सादि की थी नैमा बेगम सोशल मीडिया से दूर रहती है और मुहमद Rizwan की दो बेटी भी है मुहमद नावाज महम्मद नावाज ने इजदिहार नावाज से साधी की है बावर आजम पकिस्तान क्रिकेट टीम के वर्तमान कैप्टन बावर आजम अभी अनमेरिड है लेकिन उसकी मांगनी हो चुकी है उसकी कजन सिस्टर के साथ प्रक्स्तान क्रिकेट टीम के बहतरीन बोलर शाहिण अफरीदी अभी अनमेरीड है लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक उसकी साधिर साहिध अफरीदी के बेटी अक्सा से होगी हारिफ रोफ सदाव खान नसीम सा यह सब खिलारी अभी अनमेरीड हैं तो हमारे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक किजिए और हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी इस तरह के हम वीडियो इस चैनल पर लाते राते हैं